तुर्की के राष्ट्रपति अर्दोआन ने फ़्रांस को दी धमकी और बोले, झमेला मोल ना ले फ़्रांस। क्या है दोस्तों, पूरी कहानी बताएँगे आपको विस्तार से इस वीडियो में। अगर आप पहली बार हमारे YouTube चैनल पर आए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नेटो के सहयोगी देशों में बढ़ते तनाव के बीच तुर्की के राष्ट्रपति रेचेप तैयब अर्दोआन ने अपने फ्रांसीसी समकक्ष राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रो को यह चेतावनी दी है कि वे तुर्की के साथ झमेला मोल न ले। राष्ट्रपति अर्दोआन ने 1980 के सैन्य तख्तापलट की 40वीं वर्षगांठ पर इस्तांबुल में एक भाषण के दौरान कहा कि तुर्की के लोगों से पंगा लेने की कोशिश मत करिए, तुर्की के साथ खिलवाड़ मत करिए। दरअसल फ़्रांस ने पिछले महीने खुले तौर पर तुर्की की उस वक्त निंदा की थी जब ग्रीस और साइप्रस हाइड्रोकार्बन के संसाधनों और पूर्वी भूमध्य सागर में नौसैनिक प्रभाव को लेकर आमने सामने आए और स्थिति काफ़ी तनावपूर्ण दिख रही थी। वहीं राष्ट्रपति एर्दोआन ने ग्रीस से आग्रह किया कि वो फ़्रांस जैसे देशों से उकसावे में आकर पूर्वी भूमध्य सागर में गलत हरकतों को अंजाम देने से बचे, खासकर ऐसे समय जब ग्रीस और तुर्की के नौसैनिक अभ्यास के बीच फ़्रांस इस क्षेत्र में अपनी सैन्य उपस्थिति बढ़ा रहा है। उधर अमेरिका ने तुर्की से पूर्वी भूमध्य सागर में उन सभी गतिविधियों को तुरंत रोक देने का आग्रह किया है, जिसमें क्षेत्र में तनाव बढ़ने की संभावना हो। अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने सभी समकक्षों को कूटनीतिक रास्ता अपनाने का कहा है। शनिवार को साइप्रस की यात्रा के दौरान प्रेस से बात करते हुए अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने कहा, तुर्की प्राकृतिक संसाधनों की खोज में नए इलाके में तलाश कर रहा है। इनमें कुछ इलाके वो हैं जिन पर ग्रीस और साइप्रस अपना हक जमाते हैं। वो तुर्की की गतिविधियों से बेचैन हैं और हमें भी चिंता है कि इससे क्षेत्र में तनाव बढ़ सकता है। इससे किसी का फ़ायदा नहीं होगा, विभाजन ही होगा, एकता में दरार पड़ेगी। इन देशों को अपनी आपसी असहमतियों को शांतिपूर्ण ढंग से कूटनीतिक तरीके से निपटाना चाहिए। उन्होंने दावा किया कि यह बात समझाने के लिए राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, ग्रीस के प्रधानमंत्री और तुर्की ने तुर्की में अपने समकक्ष राष्ट्रपति अर्दोआन से जल्द ही बात करेंगे। राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रो ने गुरुवार को कहा था कि यूरोपीय लोगों को तुर्की और वहां के लोगों को लेकर नहीं, पर अर्दोआन सरकार की अस्वीकार्य गतिविधि को लेकर स्पष्ट और दृढ़ होना चाहिए। मैक्रो ने यह बात यूरोपीय संघ की एक बैठक में कही। इससे पहले यूरोपीय संघ ने तुर्की को चेतावनी दी थी और कहा था, अगर पूर्वी भूमध्य सागर में ग्रीस और साइप्रस के साथ तनाव कम करने की तुर्की ने कोशिश नहीं की तो उस पर कड़े आर्थिक प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। नेटो के अन्य सदस्य देशों का मानना है कि ताज़ा विवाद तुर्की की वजह से शुरू हुआ, जिसमें 10 अगस्त को पूर्वी भूमध्य सागर में गैस के भंडार खोजे जाने वाले अपने ओरुक रिस जहाज़ को भेजा, जिसके साथ युद्धक जहाज़ भी थे और इसके साथ ही तुर्की ने अपने मिशन को तीन गुना लंबा कर दिया।
लेकिन तुर्की के राष्ट्रपति रेचेप तैयब अर्दोआन ने अपनी ताज़ा टिप्पणी में इन सभी दावों को खारिज किया और कहा कि मैं मैक्रो को इतिहास के बारे में अपनी समझ थोड़ा दुरुस्त करनी चाहिए। एर्दोआन ने कहा कि फ़्रांस को लेकर समझाए कि क्या करना है। मैक्रो पहले फ़्रांस का इतिहास पढ़े और अपने देश का रिकॉर्ड चेक करे कि रवांडा और अल्जीरिया में उन्होंने क्या किया। अर्दोआन ने इस बयान को पूर्वी भूमध्य सागर में ताज़ा तनाव के दौरान नाम लेकर किया गया अब तक का सबसे सीधा हमला माना जा रहा है। अपने भाषण में अर्दोआन ने कहा, मैक्रो, तुम्हारे पास वैसे भी कम समय बचा है। तुम अब ये समझ लो कि एक ही टांग पर खड़े हो। दरअसल फ़्रांस में 2022 में अगले राष्ट्रपति चुनाव होने हैं और इन्हीं के संदर्भ में अर्दोआन ने मैक्रो पर यह तंज कसा। अर्दोआन ने यह धमकी दी कि मैक्रो, तुम्हें मेरे साथ और दिक्कतें होने वाली है। इन दोनों नेटो सहयोगी देशों, फ़्रांस और तुर्की के बीच पूर्वी भूमध्य सागर को लेकर तो तनाव बढ़ा ही है, पर दोनों के बीच सीरिया और लीबिया संघर्ष को लेकर भी मतभेद रहा है। एर्दोआन ने अपने भाषण में फ़्रांस पर आरोप लगाया कि वह पेट्रोल के लिए लीबिया और डायमंड, सोने और तांबे के लिए अफ्रीका का फ़ायदा उठा रहा है। मौजूदा तनाव के दौरान फ़्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रो भी तुर्की के बारे में तीखी बयानबाजी कर चुके हैं। मैक्रो ने हाल ही में कहा था कि तुर्की अपने खिलाफ कार्रवाई चाहता है, वो बातचीत का रास्ता समझना ही नहीं चाहता। अगर आप उस पर कार्रवाई कार्रवाई नहीं करोगे तो उससे बातचीत करने रह, करते रहने और उसे समझाने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैक्रो ने कहा था कि जब बात भूमध्य सागरीय देशों की संप्रभुता की आती है तो फ़्रांस ने अपनी कथनी और करनी के फ़र्क नहीं रखा है। मेरी राय है कि तुर्की ने हाल में वक्त को जो रणनीति अपनाई है वो किसी नेटो सदस्य की रणनीति नहीं हो सकती। वो यूरोपीय संघ में शामिल दो देशों की संप्रभुता और उनके स्पेशल इकोनॉमिक जोन पर हमला कर रहा है।
C'est la première fois que Recep Tayyip Erdogan s'en prend nommément au président français.
वो अपनी हरकतों से अब यूरोपीय संघ को उकसा रहा है। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो।
Sayın Macron, senin
Monsieur Macron, vous n'avez pas fini d'avoir
अगर वीडियो अच्छा लगा हो
sahtında daha çok
des ennuis avec moi.
तो वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर
sıkıntın olacak. Cezayir'de
C'est la
लीजिए।
bir milyon insan öldüren sizsiniz.
France qui a tué un million de personnes en Algérie. C'est la France qui a tué 800 000 personnes au Rwanda.
Ruanda'da 800 bin insan öldüren sizsiniz.
Sachez une chose, vous ne pouvez pas nous donner de leçons d'humanité.
Siz bize insanlık dersi veremezsiniz. Önce bunu öğren.